पूर्व उत्तर पूर्व के जो राज्य हैं Manipur की, यहाँ पर एक बार फिर भड़की हिंसा के बीच राज्य में जो राज्यपाल हैं आज केंद्र के साथ चर्चा के लिए वो दिल्ली आ रहे हैं। इधर राज्य में लोग सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन कर रहे हैं। मंगलवार को कानून व्यवस्था को लेकर इम्फाल में छात्रों ने विरोध प्रदर्शन किया। राजभवन की ओर मार्च करने की कोशिश कर रहे प्रदर्शनकारियों और पुलिसकर्मियों के बीच झड़प हुई। इस दौरान कई प्रदर्शनकारी घायल भी हो गए। भीड़ को तितर बितर करने के लिए पुलिस ने आंसू गैस के गोले दागे। आपको बता दें कि प्रदर्शन कर रहे जो प्रदर्शनकारी हैं उन पर डी जी पी और सुरक्षा सलाहकार को हटाने की वो मांग कर रहे हैं। सुरक्षा के मद्देनज़र Manipur के पांच जिलों में इंटरनेट सेवा को पंद्रह सितंबर तक के लिए निलंबित कर दिया गया है, सस्पेंड कर दिया गया है और वहीं तीन जिलों में कर्फ्यू लगा दिया गया है। और इस बीच केंद्र ने Manipur में सी आर पी एफ की दो नई बटालियन की तैनाती का निर्देश दिया है, जिनमें करीब दो हज़ार जवान होंगे। इस पर ज़्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी रतनदीप चौधरी।
Manipur में फिर से इंटरनेट बैन, पांच जो घाटी इलाका, जो वैली इलाका है, वहाँ पे जो पांच ज़िले हैं वहाँ पे इंटरनेट बैन लगा दिया गया है। Broadband, mobile internet, V P N service सब पे फिर से रोक लगा दी गई है। ये इसलिए किया गया है सरकार की माने तो, क्योंकि सरकार ये कह रही है कि इंटरनेट के माध्यम से फिर से लोगों को उकसाया जा रहा है, क्योंकि पिछले दो दिनों से Manipur के जो वैली के इलाके हैं, इम्फाल और इसके आसपास के जो ज़िले हैं, वहाँ पर जो छात्र हैं उन्होंने प्रदर्शन किया। कुछ कुछ जगह पे प्रदर्शनकारी छात्र और जो सुरक्षा बल हैं उनके बीच झड़प भी हुई है। इसमें जो छात्र हैं वो घायल भी हुए हैं। और उसके साथ साथ जो इम्फाल ईस्ट वेस्ट और उससे सटा हुआ थौबाल जिला है, यहाँ पे कर्फ्यू भी लगा दिया गया है। और इसके चलते इसके बावजूद छात्र कल देखे गए हैं कि राजधानी इम्फाल में कर्फ्यू के बावजूद वो निकल के आए और उन्होंने राजभवन के सामने घेरा डालने की कोशिश की। इसमें पुलिस ने टीयर गैस चलाई और इसके बाद रबर बुलेट भी फायर किए, कुछ पैलेट गन्स भी यूज़ किए गए हैं, कुछ लोगों छात्रों को चोटें भी आई हैं। और इसके चलते ये जो छात्र हैं ये इन्होंने एक छः मांगों को सामने रखा है। और इसमें सबसे बड़ी मांग ये है कि जो यूनिफाइड कमांड स्ट्रक्चर है, जहाँ पे कि जो सब जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं आर्मी को लेके, वो सब एक यूनिफाइड कमांड के रूप में Manipur में काम करते हैं, तो उसकी जो कमांड है, उसका जो कंट्रोल है, वो फिर से राज्य सरकार को दिया जाए। ये एक बहुत बड़ी मांग रखी गई है। और ये जो छात्रों का आंदोलन है, ये जो ये एजिटेशन है, ये पिछले इस महीने की एक तारीख से Manipur में जिस तरह से हिंसा के वारदात बढ़े हैं और उसमें जो लगभग एक डज़न लोग की मौत हुई है, इसके चलते इन्होंने ये जो आक्रोश है ये जो छात्रों का ये दिख रहा है। कल छात्रों के बीच और राज्य के गवर्नर लक्ष्मण आचार्य के बीच मीटिंग हुई और छात्रों ने ये कहा है, जबकि मीटिंग अच्छी रही मगर कुछ एश्योरेंस उनको अभी तक नहीं मिला। तो जो इम्फाल में जो ईमा मार्केट है, महिलाओं के द्वारा स्वचालित जो मार्केट है, वहाँ पे पिछले दो दिनों से छात्र कैंप किए हुए हैं। वहाँ से ही उनकी अगली जो प्रोटेस्ट है उसकी रणनीति तय की जा रही है। इसके बीच Manipur यूनिवर्सिटी ने अपने सभी जो परीक्षाएँ हैं वो रद्द कर दी है और राज्य सरकार ने भी बारह तारीख तक स्कूल कॉलेज बंद रखे हैं और छात्रों ने भी ये कहा है कि वो क्लास बॉयकॉट करेंगे और उनका जो प्रदर्शन है वो जारी रहेगा। उनकी मांग ये है कि Manipur में फिर से शांति बहाल की जाए और वो खफा है कि जो कि इतने भारी मात्रा में जो केंद्र बल रहने के बावजूद Manipur में हिंसा बढ़ रही है। और इसके बीच केंद्र सरकार ने अब दो हज़ार और सी आर पी एफ के जो सुरक्षाकर्मी हैं Manipur भेजे हैं, उनको एयरलिफ्ट किया गया गया था क्योंकि Assam राइफल्स की दो टुकड़ी Manipur से निकल के जम्मू कश्मीर भेजी गई है और उसके उनके जगह सी आर पी एफ को भेजने की बात थी और सी आर पी एफ का वहाँ पे Manipur में रश किया गया है। तो पूरी तरह से एक तरफ सरकार की ये कोशिश रही है Manipur में कि इस तरह से शांति फिर से बहाल की जाए, क्योंकि पिछले पिछले कुछ दिनों में हमने देखा है दस दिन से भी ज़्यादा समय में कि जिस तरह से ड्रोन के द्वारा बम गिराए गए, इसके बाद रॉकेट अटैक हुए, तो जो फ्रिंज एरिया है वैली और जो इम्फाल वैली और जो हिल्स में इन इनके बीच अब वहाँ पे कॉम्बिंग ऑपरेशन चल रहे हैं और इसके बीच जो वैली इलाका है वहाँ पे छात्रों का जो आंदोलन वो और भी तेज़ हो रही है, वो और भी ज़ोरदार हो रही है और इसके देखते हुए अब इंटरनेट बैन और जो कर्फ्यू भी लगा दिया गया है।